All the defense lovers and competitive exam aspirants may subscribe to my channel. Hello guys, welcome to ASP Defence Aids. मेरा नाम है Anand Singh Bisht and I hope you all are doing well. आज की इस वीडियो में हम ANTI-DRONE SYSTEM की बात करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर में इंडियन एयरफोर्स के स्टेशन में ड्रोन्स की मदद से बॉम्ब्स को ड्रॉप किया गया था। ये दोनों ही लो इंटेंसिटी आईईडीज़ थे, जिनमें से एक एक बिल्डिंग की छत पे गिरा और दूसरा एक ओपन स्पेस में ब्लास्ट हुआ। ये attack Pakistani sponsored terror outfits के द्वारा किया गया था, बट अच्छी बात यह है कि इसमें किसी तरह की कोई सीरियस कैजुअलिटीज़ नहीं हुई और ना ही इंडियन एयरफोर्स के किसी असेट को कोई नुकसान पहुंचा। ये एयरफोर्स स्टेशन मेनली इंडिया के एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर्स और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट्स का बेस है। इस अटैक से ये साफ जाहिर हो गया कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस को मॉडर्न वॉरफेयर में ANTI-DRONE SYSTEM की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। प्रेजेंटली वेपनाइज्ड ड्रोन्स हमारे सोल्जर्स के लिए, स्पेशली जो सेंसिटिव एरियाज़ में स्टेशनड होते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट बनता जा रहा है। एंड इस फास्ट मूविंग ड्रोन्स को शॉट डाउन करना बहुत ही मुश्किल होता है। प्रेजेंट टाइम में इसका एक बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है Israeli anti drone system Smash 2000 plus, जिसे इंडियन नेवी ने रिसेंटली ख़रीदा भी है। Smash 2000 plus Israeli firm Smart Shooter द्वारा मैन्युफैक्चर्ड एक स्कोप है, जिसे सोल्जर्स अपने असॉल्ट राइफल पे माउंट करते हैं और किसी भी मूविंग टारगेट को लॉक ऑन करके अपने फील्ड ऑफ व्यू में पहले ही राउंड के अंदर उसे सक्सेसफुली शूट कर सकते हैं। इसके लिए स्मार्ट शूटर कंपनी ने टैंक फायर कंट्रोल टेक्नोलॉजी को कॉमन असॉल्ट राइफल पे इफेक्टिवली इंटीग्रेट किया है। बेसिकली ये टेक्नोलॉजी सोफिस्टिकेटेड एल्गोरिथम को यूज़ करके टारगेट की मूवमेंट को कैलकुलेट करती है और एडवांस्ड इमेज प्रोसेसिंग की मदद से यह प्रेडिक्ट करती है कि वो टारगेट अगले कुछ सेकंड में कहाँ पर होगा। इसकी हेल्प से हम 120 मीटर की रेंज के अंदर किसी भी फास्ट मूविंग टाइनी drone को फर्स्ट शॉट में ही गिरा सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी के सक्सेसफुल होने का एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट इसका वेट फैक्टर है। ये स्कोप टेक्नोलॉजी बहुत ही हल्की है और राइफल की रेल में ईजिली माउंट हो सकती है, और वो भी बिना उसका वज़न बढ़ाए। मॉडर्न वॉरफेयर्स के थिएटर लगातार इवॉल्व हो रहे हैं और हमारे सोल्जर्स को इस तरह की टेक्नोलॉजी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो कि ड्रोन्स के अगेंस्ट कॉस्ट इफेक्टिव होने के साथ साथ हाईली इफेक्टिव सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करें, और वो भी बिना हमारे पर्सनल्स की लाइफ को रिस्क में डाले। इंडिया के अलावा यूएस आर्मी ने भी इस ISRAELI TECHNOLOGY में इंटरेस्ट दिखाया है और वो इसे अपनी M four A one carbine rifles में इंटीग्रेट करना चाहते हैं। इजरायली डिफेंस फोर्सेस पिछले कई महीनों से इस टेक्नोलॉजी को सक्सेसफुली यूज़ कर रही है एंड वो भी अपने गाज़ा बॉर्डर पर, specially drones and incendiary balloons के अगेंस्ट में। इंसेंडरी बैलून्स इस तरह के बैलून्स होते हैं जिस पर हमास ऑपरेटिव्स अपने बॉम्ब्स को बांध देते हैं और हवा की मदद से वो इन्हें इसराइल की तरफ फ्लोट कर देते हैं एंड जहाँ पे भी वो बैलून्स फटते हैं वहाँ पर वो बॉम्ब्स ब्लास्ट हो जाते हैं basically. So it's a very dangerous situation. So इन सबसे बचाने के लिए Smash 2000 PLUS एक बहुत ही कारगर टेक्नोलॉजी साबित हुई है। बात करें वर्ल्ड लेवल पे तो डिफरेंट कंट्रीज़ ने डिफरेंट मेथड्स को डेवलप किया है इस तरह की प्रॉब्लम्स को काउंटर करने के लिए, जैसे कि ईगल्स को ट्रेन करना ताकि वो ड्रोन्स को लोकेट करके उन पे लैच ऑन कर सके, या फिर रेडियो जैमिंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करना। That's all for today's video guys. I hope आपको आज का वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो को Like करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें। Thank you, have a nice day.